देखे करन राजदान जी जो है किसी को कुछ भी बना सकता तो इस सिंगर को उन्होंने एक्टर बना दिया और अच्छा काम करवाया है मैं मतलब जब तक ठीक नहीं करता था लगे रहते थे नहीं और ठीक नहीं है ठीक नहीं है और ठंडी अवा चल रही है नदी में बैठे है लेकिन इनोंने शोड़ा नहीं है तो मुझे उमीद है कि लोगों को काम भी पसंद आएगा मेरा और जो गाना रिकॉर्ड किया गया है वो भी पसंद आएगा बहुती जय जगदीश हरे जवारती है उसको एक अलग धंग से इसमें प्रसुत किया गया है मुझे लगेगा य तो करन राज दिन कहां है कि दो चार बैंक अकाउंट और खोल लीजे पैसे बहुत आने बाद है करन जी आज के मुझे पर क्या कहां करेंगी बस बहुत खुश हैं और बेसबरी से अब निजार है साथ अक्टोबर का क्योंकि साथ अक्टोबर को फिल्म रिलीज होगी लेकि आज इसके बहुत बड़े एसेट का लांच है मैं यह कहूंगा सतीश ने भी फिल्म देखी हुई है अनूप जी ने भी देखी हुई है और मेरे हिजाब से इस फिल्म का एक बहुत बड़ा एसेट है इसका म्यूजिक और अब आप जो गाना भी जो लांच हो चुका है यू बढ़ती जा रही है और मैं बहुत खुश हुई है तो मुझे लगता है कि इस से बड़ा ही रो कोई नहीं है इस वक्त बहुत चर्चित शब्द हैं बहुत चर्चित विशाएं हैं और अगर आप मुझसे पूचने वाले हैं कि यह कॉंट्रवर्शल तो नहीं है तो मैं उसका जवाब आपके पूचने से पहले ही देंदू कि कॉंट्रवर्शी बढ़ाने नहीं कॉंट्रवर्शी खतम करने आ रहे हैं तो यह कहना चाहूंगा कि हमारी बेंटवी इनके घर पे और कुछ बातचीत चली और मुझे लगा कि अनूब जी यह रोल शास्त्री जी कुछ बजन बजन गाते हैं तो फिर उससे ज्यादा मुझे क्या चाहिए था और एक और बात है कि कुछ बहुत ही एहम डायलोग्स हैं इंपॉर्टन डायलोग्स हैं जो कि कि अनूब जी इस फिल्म में बोलते हैं तो उसके लिए इनका जिस तरह आप बजन समराट कहते हैं आप दिले तो एक समराट बोलते हुए बहुत बिलीवेबल लगते हैं बहुत अच्छे लगते हैं दीए मेरे लिए तो सबसे बड़ी बात ही है कि मेरे एक बहुत ही जिग प्रिट्टि किती थी तो हमें ना नंडन में निशूट किती उसमें काम के दाइए इतनी फिल्म ये बना चुके हैं असल में बित्तल बनाई तो ये बड़ी शार्फ फिल्मेकर और बड़े सावजिक सब्जेट्स लेकर आते हैं हमेशा अपनी पिक्चरों में तो उमर इनके साथ लंडन में शूट की थी तो बड़े सुझे हुए राइटर है सुझे हुए डरेकर है बहुत खास दोस्त है तो आप इन्होंने जो ये फिल्म बनाई है जो सिर्फ गाने में देखे में अनुती फिल्म देखी है और एक कतरता के उपर है एक सदभाव की उपर पि सब को जरूरत है तो एक बहुत ही पॉजिटिव फिल्म बनाई है तो इसे पूरी पिक्चर में रोल नहीं कर रहा हूं कोई मैं तुम्हें बताया कि हम एक बहुत ही खास दोस्त की वज़े से आउं और इसमें सर्व यही खास दोस्त नहीं है हमारे बहुत ऐसे कुछ टेक्न इनको आशिरवाद देने के लिए इनको विश्करने के लिए आए अपना अनुप जरोटा जी को विश्करने आए कि किसी ने मतलब एक सच्छे दिल से पिक्चर बनाई है अगर सच्छे दिल से कुछ बात कहने की गोशिश की है तो हम उनका साथ दे और दोस्त साथ भी अब लिए और कहानी की जरुवत ही तो वे ने पुरा हिंदूतों का टाइटल ट्रैक और सारे गाने लिख्या है वे फिल्म के तो इस नाइस मुवी और बहुत अची फिल्म है बहुत अची कहानी है और गाना बहुत अच्छा है आपने जो गाना लिखा अची के लिखा अची कि इस गाने के लिए और वो गाना अची कि आप सभी लोग मेरी फिल्म को प्यार दें सबसे पहले तो यह कहांगी इस इसका नाम में सब कुछ है आप गणा अप आप अच्छा में मेलोडी दिया और गाल ग्रेस और आप सब के प्यार से जो भी गाना मैं काया है कभी नीम निन से ले के आभी तक बहुत वली तक हमिशा गाना सुपर हित रहा और भुशे लागता है यह गाना आप सब लोग बहुत पसंद करेंगा इसमें कितने सोग है एक ही गाना है, इसमें रूमांटिक गाना है और बहुत अच्छा लिखा है, श्वेटा, मेरे छोटी बहन है और रभी शंकर जी ने बहुत बड़ीया मुजिक दिया एक्साइट, बहुत ही अमेजिंग सोंग है, देले महिली जी ने गाया है, and the depth of the song is really hard-hitting, हमारा टाइटल ट्राइक है, so of course I'm very excited about it. और आप अपने किर्दार को अपने किर्दार है? मेरा किर्दार है, वो है समीर सिद्धिकी का, जो एक यंग student leader है, college leader, and he's a brooding guy, जो अपनी community के लिए कुछ करना चाहता है, he feels that उसकी community ने इसको बहुत दिया है, and now it's time to pay back, so since childhood तो नहीं कहुंगा, university time से, he's always been that leader, जो अपने कौम को, अपने कौम के लिए कुछ करना चाहता है, and he's a powerful guy, he's a strong guy, he has like 100-200 people running after behind him, because university leader है, university students love him, and that is it all about. मैं बहुत प्राउट फील करता हूँ, कि मैं एक Hindu हूँ, हमारा culture, हमाई diversity इतनी जादा है, और ये movie का मेन, मैं जबलपुर से हूँ, MP से हूँ, और मुझे, जब मैंने script सुनी करन सर से, मुझे लगा कि कितनी चीज़े मुझे अपने खुद के culture के बारे में, मैं अपनी diversity के बारे में नहीं पता है, जो ये movie बताएगी लोगों को, आप लोगों को पता होगा, जो हम लोग Gen Z हैं, जो social media के इसमें एक दम चल रहे हैं, उनके लिए तो it's like a blessing in disguise, कि उनको अपने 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 खुद के religion के बारे में, हिंदूिज्द के बारे में बहुत कुछ पता चलेगा. तेरी छवियति सुन्दर सुखदायक जे गरपतिवन्दर करनायक.